सब्सक्राइब कर लीजे आरवी चैनल को इस लाल बटन को दबाके इसके साथ जो घंटी का निशाने से भी दबा दियेगा ताकि नए स्मार्टफोन की वीडियो आप तक पहुशती रहे हैं हलो दोस्तो मेरे नाम है आरवी आज इस वीडियो के अंदर में आप सभी के लिए लेकर आया हूँ चार बहुती ज़ादा बढ़िया मोबाइल सैमसंग, पोको, रियल्मी और रेड्मी की तरफ से जो आपको मिलते हैं 10,000 से 15,000 के बजट में तो इस वीडियो में इस सारे मोबाइल समय मापको कमपैरजन करके आपको बताँगा इन सब में क्या-क्या कम-या है, क्या-क्या च्छा-या है और आपको इन सब में सब कौन सा लेना चाहएच तो वीडियो के आप एंड तक गेखते रहिएगा बिल्कुल भी skip मत करिएगा चली बात कर लेते हैं सबसे पहले Poco की तरफ से आने वाले Poco M3 के बारे में दोस्तो ये mobile आपको मिल जाएगा 11000 का 11000 में इसमा आपको दी गई है 6GB RAM, 64GB के internal storage तो rate की सबसे वैसे इसके इंदर आपको RAM और storage काफी बढ़िया मिल जाती है design होता तो काफी बढ़िया रहता, बाकि दोस्तों के अंदर आपको IPS full HD plus display मिल जाती है, तो ये खुब भी काफी बढ़िया है full HD plus display दी गई है, colors और brightness अगर आप देहेंगे इसके display के, तो आपको काफी जाद अच्छे मिल जाते हैं, तो size भी अच्छा है design भी सही है, और quality भी आपको बढ़िया दी गई है, इसके display के अंदर बाकि दोस्तों, इसके अंदर आपको design बहुत जादा बढ़िया दिया गया है camera के design काफी जादा different मिल जाता है, इसके अंदर आपको leather look में design दिया गया है, तो scratches बहुत जादा कमाते हैं, इसके back panel पे design के जो quality है, वो आपको काफी जादा बढ़िया दी गई है पीछी की तरफ इसमें आपको तीन camera दिये गया है, जिसमें main camera है पहला 48 megapixel का, दो camera है दो 2 megapixel के, front camera है इसका 8 megapixel का camera की performance आपको rate की साब से scanner अच्छी दी गई है, camera को लेकर ये काफी बढ़िया है left side साब देहेंगे इसको तो sim के tray दी गई है इस सरफ, sim के tray ऐसी मिलती है कि आप 2 sim card, एक memory card, तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं, नीची की side से देहेंगे तो type C port दिया गया है इसके अंदर आपको, और दोसे इसके साथ आपको charger fast मिल जाता है box के अंदर ही finger pin scanner side में मिलता है power के button के अंदर ही, उपर की side से आप देहेंगे तो noise cancellation mic दिया गया है इसके अंदर आपको IR blaster भी मिल जाता है, जिससे आपका memory mode काम करता है, टीव अगर आप इससे चला सकते हैं और इसमें आपको ऊपर की तरफ भी speakers दिये गया है, दोसे इसके अंदर आपको वैसे सबसे पहली बड़ी खुब इसकी मिलती है, वो है इसकी battery battery दी गई है, इसके अंदर आपको 6000 image की box के अंदर आपको 18W का fast charger भी दिया गया है, तो सबसे कम कीमत में इसमें आपको battery सबसे ज़्यादा बड़िया मिल जाती है, और charger भी अच्छा दिया गया है बाकि 200 processor मिलता है, Snapdragon 662, तो अगर आप एक heavy user है, तो इसके अंदर आपको performance अच्छी मिल जाती है, लेकिन अगर आपको processor की वज़े सही mobile लेना है, तो सबसे best mobile कौन सा है इन सब में, मैं आपको दिखा देता हूँ, तो दोस्तों देखा जाए, तो अगर आपको budget 11,000 का है, तो अगर आपको budget 11,000 का ही है, तो आप इसको ले सकते हैं, POCO M3, चले बढ़ते हैं अगले mobile की तरफ, जो कि है Samsung की तरफ से, Samsung Galaxy M12, यह आपको मिल जाएगा दोस्तों 11,000 का ही, इसके अंदर आपको दी गई है 4GB RAM, 64GB की internal storage, अब दोस्तों इसके अंदर आपको पहली सबसे बड़ notch वाले design के साथ, इसके अंदर भी आपको IPS से display दी गई है, AMOLED तो नहीं मिलती, लेकिन display की जो colors है, brightness है, वो इसके अंदर भी आपको काफी ज़्यादा बढ़िये दिये गए हैं, तो display की quality को लेकर वैसे ये भी काफी अच्छा है, लेकिन इसके अंदर अगर AMOLED display होती, तो और ज़्यादा बढ़िये रहता, बाकि दोस्तों के अंदर आपको design मिल जाता है, plastic की type का, कुछ इस तरिके की look में, उपर की side छोटी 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 linings दी गई है, नीची की side से plain design है, तो look-wise तो design इसका normal मिल जाता है, बाकि दोस्तों quality design की scanner भी आपको बढ़िये दी गई है पीछे की तरफ चार camera मिलते हैं, इसमें main camera है, पहला 48 megapixel का, दूसरा 5, बाकि के दो camera है, दो-दो megapixel के, front camera है इसका 8 megapixel का, camera की performance आपको rate की साबसे सके अंदर भी अच्छी मिल जाती है, left side पर इसमें भी sim के tray दी गई है, इसके अंदर भी आप दो sim card, एक memory card, तीनों चीज़ इक साथ लगा सकते हैं, नीची की तरफ इसमें भी आपको type support दिया गया है, right side साब देहेंगे, तो power के button के अंदर ही fingerprint scanner दिया गया है, Samsung के अंदर भी, Poco M3 की तरह, उपर की side से आप देहेंगे, तो noise cancellation mic दिया गया है इस तरफ, अब दोसरे से इसके अंदर आपको battery मिलती है, 6000 image की, 15 watt के fast charger के साथ, तो battery backup इसके अंदर भी आपको बहुत बढ़िया मिल जाता है, काफी कम कीमत में 11000 में, charger भी fast दिया गया है, box के अंदर ही, processor इसके अंदर आपको मिलता है, exynos का 850, तो दोस्तों अगर आप एक heavy user है, performance अगर आपको बहुत ही जदा बढ़िया चाहिए तो वैसे मुझे इस mobile के अंदर performance नॉर्मल ही लगी, इससे और जदा बढ़िया स्मार्टफोन सापको मिल जाते हैं, जिनके बारे में हम अभी बात करेंगे, तो दोस्तों देखा जाए, तो इसके अंदर आपको तीन चीज़ा बढ़िया दी गई है, एक तो इसका user interface सबसे अंदर से चलाने में ये सबसे ज़ाद अच्छा लगता है इन सारे mobile में, दूसरे इसके अंदर आपको बैटरी बढ़िया दी गई है, और तीसरे इसके अंदर आपको सैमसंग का भरोसा मिल जाता है, अगर आपको सैमसंग पर ही भरोसा है, तो आप इस mobile को ले सकते हैं, इन 64GB के इंटरनल स्टोरेज, लेकिन दोस्तों पहला बड़ा फर्खिस मोबाइल के अंदर आपको इसके डिस्प्ले जो मिलती है आपको, वो मिल जाती है, जो आपको सैमसंग के अंदर, पोको के अंदर नहीं दी गई, इसके अंदर आपको मिल जाती है, तो डिस्प्ले की जो quality हड़ चीज इसके अंदर आपको काफी बढ़िया दी गई है, साड़े छेंच के आसपास डिस्प्ले है, दूसरी बड़ी खुबी इसका डिजाइन बहुत ज़ादा बढ़िया है, look wise इसका डिजाइन आपको Poco M3, Samsung Galaxy M12 से ज़ादा बढ़िया मिल जाता है, आप देख सकते हैं, color इसका बहुत ज़ाद अच्छा लग रहा है, plastic के type के design है, scratches असानी सा जाएंगे, आप बिन a cover के use मत करिएगा, बाकी look wise इसका डिजाइन इसका बहुत बढ़िया है, पीछे की तरफ इसमा आपको चार camera दिये गए हैं, जो किसकी तीसरी खुबी है, इसमें main camera है, पहला 48 megapixel का, दूसरा 8 megapixel का, दो camera हैं 2-2 megapixel के, front camera है इसका 13 megapixel का, camera की जो performance है, वो आपके इसके अंदर बहुत ज़ादा बढ़िया मिल जाती है, left side साब देहेंगे, तो sim के tray दी गई है इस तरफ, इसमें भी दो sim card, एक memory card, तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं, नीची की side साब देहेंगे, तो type support, इसके अंदर भी आपको दिया गया है, right side साब देहेंगे, तो volume के button, उसे की ठीक नीचा power का button, fingerprint scanner इसमें आपको side में ही मिल जाता है, power के button के अंदर, उपर की side साब देहेंगे, तो noise cancellation mic दिया गया है, IR blaster मिल जाता है, जिससे आपका MI remote काम करता है, और इसमें आपको उपर की तरफ भी speakers दिये गया है, इसमें extra hubiया है, बाकि 200 batteries के अंदर आपको मिल जाती है, 5000 mH की, इसे के साथ आपको charger भी काफी जादा fast दिया गया है, 33W का box के अंदर ही, जो आपको जादा बढ़िया मिल जाता है, POCO M3 और Samsung से, charger इसके साथ आपको सबसे जादा fast दिया गया है, processor इसके अंदर आपको मिल जाता है, Snapdragon 678, तो performance इसके अंदर भी आपको बहुत बढ़िया मिल जाती है, तो दोस्तों लगबग देखा जाए, तो इस mobile के अंदर आपको सारी चीज़े बहुत जादा बढ़िया ही दी गई है, design भी इसका बहुत अच्छा है, इसे के साथ display भी बढ़िया दी गई है, camera भी अच्छा है, processor भी बढ़िया मिल जाता है, और battery बेच्छी दी गई है, जाद अच्छे charger के साथ, सारी चीज़ों में Note 9 बहुत जादा बढ़िया है 12,000 में, चली बढ़ते हैं last mobile की तरफ, जो की है Realme का 8, जो latest launch कर दिया Realme ने 15,000 का, दोस्तों, इसकी कीमत 15,000 है सबसे जादा, लेकिन इसके अंदर आपको दी गई है, 4GB RAM X और 23GB के internal storage, तो storage इन सारे mobile में आपको सबसे जादा दी गई है, इसी mobile के अंदर Realme 8 में, इसे के साथ, दोस्तों, दूसरी बड़ी खुबी जो इसके अंदर आपको मिलती है, वो है इसके display, Redmi के Note 10 की तरफ, इसके अंदर भी आपको AMOLED डिस्पली दी गई है, colors और brightness आप देख सकते हैं, इसके display के आपको बहुत बढ़िया मिल जाते हैं, इसे के साथ, बड़ी खुबी यह है, इसके अंदर आपको fingerprint scanner, डिस्पली के अंदर ही दिया गया है, वैसे Note 10 की display की जो brightness है, उससे जाद अच्छी brightness आपको इसके अंदर मिलती है, हालकि colors दोने में बढ़िया है, design इसके अंदर आपको दिया गया है, प्लास्टिक के टाइप का, look wise इसका design भी बहुत ज़दा बढ़िया है, light की reflection इसके back panel पे भी आपको बहुत ज़दा बढ़िया मिल जाती है, बात कर दोस्तों camera की बारे में, तो पीछे की तरफ इसमा आपको चार camera दिये गया है, जिसमें main camera है, पहला 64 megapixel का, सारे mobiles के अंदर, camera को लेकर ये सबसे ज़दा best है, फिर आपको मिल जाता है Redmi का Note 10, left side साब देहेंगे इसको, तो sim के tray दी गई है इस तरफ, इसमें भी दो sim card, एक memory कार तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं, नीचे की तरफ type support दिया गया है, इसके अंदर भी आपको, right side साब देहेंगे, तो power का button दिया गया है इस तरफ, और volume के buttons, fingerpin scanner display के अंदर ही है, उपर से देखेंगे तो noise cancellation mic मिल जाता है, बाकि दोस्तो battery scanner आपको दी गई है, 5000 mH की, 30 watt के fast charger के साथ, तो Redmi के Note 10 के तरफ, के साथ भी आपको charger काफे ज़्यादा fast दिया गया है, box के अंदर ही, लेकिन दोस्तो एक खुबी सबसे ज़्यादा बढ़िया है इसके अंदर, जो कि इसका processor, इसमां आपको मिलता है MediaTek का G95 processor, अब देखेंगे अगर आप एक बहुत ही ज़्यादा heavy user है, performance ही आपको बहुत बढ़िया चाहिए, तो processor को लेकर ये mobile सबसे ज़्यादा अच्छा है, इस सारे mobile's के अंदर, performance इसके अंदर आपको सबसे बढ़िया मिल जाती है, फिर Note 10 के अंदर, और बाकी की दोनो mobile's के अंदर आपको normal ही processor दिये गए है, पोका M3 और Galaxy M12 के अंदर, तो दोस्तों देखा जाए, तो display की quality, इसके साथ camera, काफी बढ़िया battery, अच्छे charger के साथ, और इसके साथ बढ़िया processor, ये खुब ये आपको realme 8 में मिल जाती है, 15,000 में, चलिए बात कर लेते हैं, सबसे main चीज, आपको इन सब में साथ कौन से लेना चाहिए, तो Galaxy M12 और पोका M3 के अंदर, आपको कमिये जादा मिलती हैं, मैं आपसे यही कहूंगा, अगर आपको budget 11-12,000 तक कही है, आप उससे उपर नहीं बढ़ सकते, तो तो आप Redmi का Note 10 खरी दिएगा, यह आपके लिए सबसे best रहेगा, बाकि दोस्तों अगर आपको budget थोड़ा और बर सकता है, तो 15,000 में Realme 8 आपके लिए सबसे ज़ादा बढ़िया रहेगा, क्योंकि इसके अंदर आपको एक तो प्रोस्सर, दोसरा display की थोड़ी सी brightness, और इसे के साथ दोस्तों camera, यह तीन चीज़ा और ज़्यादा बढ़िया दी गई है, तो अगर आपके लिए processor ही matter करता है, तो आप Realme 8 ही खरी दिएगा, और camera बढ़िया चाहिए आपको बहुत ही ज़्यादा, तो भी आप Realme 8 ले सकते हैं, बाकि दोस्तों कम कीमत में Note 10 भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, तो कम कीमत में Note 10 बढ़िया है, और अगर आपको बजट ज़्यादा है तो Realme 8, आप बताईगा दोस्तों फिर भी comment करके, आपको इन सब में कौन से ज़्यादा अच्छा लगा, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताईगा, वीडियो कर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के निचे जलाल कलरका बटन उससे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल ऐकन भी दबा देगा ताकि नई वीडियो आप तक पहुचती रहें, इसके लव वीडियो अगर आपको helpful लगी, तो अपनों दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा वाट से फेस्बुक पे, मिले तने अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केर, बाबाई